नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका Cricket Line Guru चैनल में। आपके साथ मैं हूं प्रियंका। दोस्तों, virat kohli वो खिलाड़ी हैं जिनके आगे अच्छे-अच्छे बल्लेबाज फेल हुआ करते थे, अच्छे गेंदबाजों के पसीने छूट जाया करते थे। लेकिन आज जब वो खराब फॉर्म से जूझ रहे हैं तो लोगों ने उनको टीम से बाहर करने की बातें करना शुरू कर दिया है और वो ये भूल गए हैं कि Virat ने टीम इंडिया के लिए कितनी शानदार पारियां खेली हैं। तो दोस्तों, जैसे क्रिकेट एक इमोशन होता है, ठीक वैसे ही खिलाड़ी भी एक इमोशन की तरह ही होता है। एक दशक से वर्ल्ड क्रिकेट में अपनी बल्लेबाजी से तहलका मचाने वाले virat kohli को आज टीम से बाहर करने की मांग हो रही है। सोशल मीडिया यूजर्स से लेकर क्रिकेट के कई दिग्गजों को लगता है कि किंग कोहली का दौर खत्म हो चुका है, टीम इंडिया बस उन्हें ढोए जा रही है। जिस खिलाड़ी ने दोस्तों भारतीय फैंस को जीत की खुशी मनाने के कई मौके दिए, आज वही उसके पीछे पड़े हुए हैं। लेकिन क्या वाकई में virat kohli इतना खराब खेल रहे हैं कि उन्हें टीम से बाहर का रास्ता दिखा दिया जाए? क्या सच में virat kohli का दौर खत्म हो गया है? अगर आंकड़ों की बात करें तो ऐसा नहीं है। कोहली आज भी टीम इंडिया के बेस्ट बल्लेबाज हैं। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, इसके बारे में इस वीडियो में आपको बता रहे हैं। तो इस वीडियो को दोस्तों पूरा जरूर देखिएगा और फिर हमें बताइए कि क्या कोहली को टीम से बाहर कर देना चाहिए? क्या वो आज भी एक बेहतरीन बल्लेबाज नहीं है? इसका जवाब आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। फिलहाल आगे की जानकारी से आपको रूबरू कराते हैं। तो दोस्तों, virat kohli ने 2020 के बाद तीनों फॉर्मेट में टीम इंडिया के लिए सबसे ज्यादा रन बनाए हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट में उनके बल्ले से छह सौ तिरसठ रन, वनडे क्रिकेट में सात सौ दो रन और टेस्ट क्रिकेट में सात सौ सड़सठ रन निकले हैं। और अगर तीनों फॉर्मेट को मिला दिया जाए तो Virat के दो हज़ार दो सौ सैंतीस रन बनते हैं। ये दो हज़ार बीस के बाद किसी भी बल्लेबाज के सबसे ज्यादा रन हैं। उनके बाद rishabh pant ने दो हज़ार दो सौ तेरह और rohit sharma ने दो हज़ार उनतालीस रन बनाए हैं। बता दें कि Virat ने ये रन साठ मैचों की इकहत्तर पारियों में बनाए हैं, तो वहीं rohit sharma ने सैंतालीस मैचों की अट्ठावन पारियों में, जबकि rishabh pant ने चौवन मैचों की चौसठ पारियों में ये रन बनाए हैं। तो दोस्तों, इस हिसाब से तीनों फॉर्मेट में सबसे ज्यादा रन बनाने की लिस्ट पर नजर डाली जाए तो टॉप टेन खिलाड़ी में virat kohli नंबर सात पर आते हैं। इस लिस्ट में पाकिस्तान के कप्तान babar azam नंबर वन पर हैं। बता दें कि उन्होंने तीनों फॉर्मेट में तीन हज़ार पाँच सौ आठ रन बनाए हैं, तो वहीं virat kohli सातवें नंबर पर विराजमान हैं, जबकि rishabh pant नौवें नंबर पर और rohit sharma दसवें नंबर पर शामिल हैं। हालांकि कोहली से रोहित और rishabh pant का एवरेज ज्यादा है। Virat ने चौंतीस दशमलव नौ पाँच के एवरेज से रन बनाए हैं, तो वहीं rishabh pant का एवरेज रहा है उनतालीस दशमलव शून्य पाँच का और दो हज़ार बीस के बाद rohit sharma का एवरेज उनतालीस दशमलव दो एक का रहा है।
बता दें कि Virat ने पिछले साल से एक भी शतक नहीं लगाया है। वो 2008 से 2021 के बीच तीनों फॉर्मेट मिलाकर 70 शतक लगा चुके हैं। उनके आगे सिर्फ रिकी पॉन्टिंग और सचिन तेंदुलकर हैं, जिन्होंने 71 और 100 इंटरनेशनल शतक लगाए हैं। ऐसे में क्रिकेट फैंस और पूर्व दिग्गजों को लगता है कि शतक लगाए बिना Virat का टीम में रहने का कोई भी मतलब नहीं है। अब हमारा सवाल ये है कि क्या वो रन नहीं बनाते हैं, क्या वो अच्छी फील्डिंग नहीं करते हैं? फील्डिंग में भी दोस्तों virat kohli ने कितने शानदार कैचेस लेकर टीम को जीत के करीब पहुंचाया है। अब जिस खिलाड़ी ने क्रिकेट फैंस को खुशी मनाने के इतने मौके दिए हो, उसके खिलाफ इतनी जल्दी हो जाना कहीं से भी सही नहीं है। कोहली के टीम में होने से मैदान पर विपक्षी टीम पर जो दबाव बनता है वो तो जग जाहिर है। तो दोस्तों टीम के सबसे बड़े मैच विनर के लिए थोड़ा सब्र तो किया जा सकता है। जरूरी नहीं है कि कोहली जैसे खिलाड़ी खराब फॉर्म से गुजर रहे हैं तो उनके शतक न बनाने के लिए उन्हें टीम से बाहर कर दिया जाए। कई खिलाड़ी आते हैं, कई खिलाड़ी जाते हैं, लेकिन virat kohli का अभी मैदान से जाने का टाइम नहीं आया है। लेकिन दोस्तों इस पर आपकी क्या राय है, आपका क्या जवाब है, हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर भी जरूर करें। फिलहाल हमारी इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में फिर हाजिर होंगे क्रिकेट की अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए Cricket Line Guru. So stay tuned and keep watching. Cricket की तमाम लेटेस्ट अपडेट्स जानने के लिए सब्सक्राइब करें Cricket Line Guru चैनल को और बेल आइकन प्रेस करें जिससे आप किसी भी वीडियो को मिस ना करें। Also follow us on Instagram for quick updates.